सन 1857 में पंजाब की सबसे बड़ी च्छावनी लाहॉर के पास मियामीर में थी मियामीर में गोरे सिपाहियों की तुल्ना में हिंदोस्तानी सिपाही चार गुना जादा थे अंग्रेजों के खिलाफ क्रांती के प्रचारकों ने क्रांती की चिंगारियां पेशावर, लाहॉर, अम्रिटसर, जालंधर, फिल्लॉर, फिरोसपुर, आदी सभी स्थानों में पहुंचा दी थी पंजाग के हिंदोस्तानी सिपाहियों की यूजना ये थी के सबसे पहले मियामीर के सिपाही लाहॉर के खिले पर चढ़ाई करेंगे इसके बाद पेशावर, अम्रिटसर, फिल्लॉर और जालंधर की पल्ट ने एक साथ क्रांती आरंभ कर देंगी मियामीर में रोबर्ट मॉंट गुम्री अंग्रेज सेनापती था वो बहुत चतुर और चालाग था उसे जैसे ही मेरट और दिल्ली की घटनाओ की जानकारी मिली, वो तुरंत साथान हो गया तभी उसके एक गुप्तचर ने खबर दी के मियामीर के हिंदुस्तानी सिपाही भी क्रांती करने वाले हैं तेरा मई 1857 को मियामीर के परेड मैदान में मौंट गुम्री ने एक हजार हिंदुस्तानी सिपाहियों को बुलाया इसके तुरंत बाद तोप खाने सहित गोरे सेनिकों का दल आ गया और उसने हिंदुस्तानी सिपाहियों के दल को खेद लिया मौन्ट गुम्री ने हिंदुस्तानी सिपाहियों को आदेश दिया कि वो अपने अपने हथियार नीचे रखते अंग्रेजों की सेना और तोप खाने से घिरे हिंदुस्तानी सिपाहियों ने मचबूर होकर हथियार रख दिये और चुप चाप अपनी बैरकों में चले गए लाहूर के किले में मौजूद हिंदुस्तानी सिपाहियों से हथियार रखवाने के लिए एक गोरी पल्टन भीजी गई उसने वहां के सिपाहियों से हथियार रखवा कर किले के बाहर बैरकों में भीज दिया उधर पेशावर में 24, 27, 51 नंबर की पैदल और पांच नंबर की सवार पल्टने 22 मई 1857 को क्रांती का विगुल फूपने को तयार थी मियामीर की घटना का समाचार पाते ही अंग्रेज अफसरों ने गोरी सेना के चार दल पेशावर भेजे और 22 मई की सुभा देशी पल्टनों से हथियार रखवा लिए 22 मई की शाम अंग्रेज सेनिक साफधान थे कि कहीं छाबनी या नगर में विद्रोह न हो जाए किन्त उसी रात कुछ निहत्य हिंदुस्तानी सिपाही नगर की ओर जा रहे थे उन्हें अंग्रेज सिपाहीं ने पकड़ लिया उसी रात चौदा हिंदुस्तानी सिपाहियों को हासी पर लटका दिया गया ताकि बाकी सिपाही उनसे सबक लिए बैरकों के बाहर तोपे लगा दी गई कोई भी हिंदुस्तानी सिपाही बाहर नहीं निकल सकता था जिसने हिम्मत की उसे तोप के मूँ से बांद कर उड़ा दिया गया पेशावर के पास होती मर्दान में 55 नंबर पैगल पल्टन थी इसके सेना पती करनल स्पाटिश वुट को भरूसा था कि उसकी पल्टन विद्रो नहीं करेगी किन्तु पंजाब के अंग्रेज अफसरों ने उन पर दबाब डाला कि पल्टन से हथियार रखवा लिया जाए इस पर दुखी होकर करनल स्पाटिश वुट ने आत्महत्या कर ली कोती मर्दान की पचपन नंबर पैदल पल्टन से हथियार रखवाने के लिए पेशावर से अंग्रेजों की सेना आई पचपन नंबर पैदल पल्टन फिले से भाग निकली अंग्रेजों की सेना भारी संख्या में थी। उन्होंने कोई डेड़ सो हिंदुस्तानी सिपाहियों को मार डाला। जो हिंदुस्तानी सिपाही पकड़े गए उन्हें बाद में तोफो के मुझ से बांद कर उड़ा दिया गया। इस फ्रुदय विदारक गुरुष्य का वर्णन अंग्रेज इतिहासकार जॉर्ज बिकर्स ने किया है। एक चौरस मैदान के तीन ओर पोच ख़ली थी और चौथी ओर दस तोफे थी। पहले दस हिंदुस्तानी सिपाहियों को लाकर तोफो के मुझ से बांदा गया। और फिर तोफ खाने के अफसर ने अपनी तलवार हिलाई। एक साथ दस तोफो की गरज सुनाई दी। और धुरे के साथ सिपाहियों के हाथ पाऊं सिर चारो और उर्ते हुए दिखाई दिये। ये दिरिशे चार बार दोहराया गया। फिरोसपुर में कमपनी सरकार के गोला बारूत के बहुत बड़े भंडार की रखवाली हिंदुस्तानी सिपाही करते थे। उन सिपाहियों के इरादे जानने के लिए अंग्रेजों ने उन्हें परेट पर बुलाया। फिरुसी दिन कुछी घंटों बाद फिरोसपुर के भरतिये सिपाहियों ने क्रांती शुरू करती। अंग्रेजों ने स्वयम गोला बारूत का भंडार जला दिया। जालंधर, फिल्लोर और लुध्यान की देशी पल्टने चुपचाप क्रांती की तैयारी कर रही थी। 9 जून 1857 को आधी रात के समय जालंधर की देशी पल्टन ने क्रांती का एलान कर दिया। वहां मौजूद अंग्रेज सेना की सिपाही और अपसर खबरा गए। क्रांती कारी सेना बड़ी शान से लुध्यान की ओर रवाना हो गई। जालंधर की सेना का एक सिपाही फिल्लोर पहुँचा और उसने क्रांती की सूचना देदी। और वो आकर जालंधर की क्रान्तिकारी सेना से मिल गई अब दोनों सेनाएं लुध्याना की ओर बढ़ें लुध्याना के अंग्रेज अपसरों ने सतलच पर बना कष्टियों का पुल तोड़ दिया क्रान्तिकारी सेना ने रात के समय उस पुल से कोई तीन किलोमीटर दूर से सतलच को पार करना चाहा लेकिन पीछे से अंग्रेजी सेना ने हमला कर दिया घमासान युद्ध हुआ अंत में क्रान्तिकारी सेना विजई हुई